बात करते हैं करक लगन की करक लगन की कुंडली की जो चाभी है वो होती है मंगल के पास करक लगन के पास सबसे बड़ी शक्ती जिस ग्राकी होती है उसे कहते हैं मंगल अगर मंगल ठीक रहे करक लगन की कुंडली है आपकी तो जीवन में मोटे तोर से सब ठीक रहता है कुंडली आपकी करक लगन की है मंगल आपका बेहतर है आप जीवन में तरक्की जरूर करेंगे खास तोर से अगर मंगल बेहतर है और कुंडली करक लगन की है तो दुरघटनाओं से और सेहत की समस्या से रक्षा होती है करक लगन में अगर मंगल बेहतर है तो व्यक्ति जीवन में कम प्रयास करके भी सफलता पा जाता है करक लगन वालों के जीवन में राज योग राजसी योग बड़े आसानी से बनते हैं और ये तमाम राज योग सामान्यता बनते हैं मंगल की वज़े से इसलिए अगर आपकी कुंडली करक लगन की है और आप जीवन में विशे सफलता पाना चाहते हैं तो आपको मंगल पर फोकस करना होगा मंगल को बेहतर करना होगा तीन तरीके होंगे जिससे करक लगन के लोग मंगल को बेहतर कर पाएंगे पहला काम हनुमान जी की उपासना जरूर करियेगा रोज सुबह शाम एक एक बार हनुमान चालिसा पढ़ियेगा आपके लिए बेहतर होगा दूसरा काम सलाह ले करके एक मूंगा पहनिये करक लगन में मूंगा धारन करना बहुत अच्छा होता है और तीसरा काम अगर आपकी कुंडली करक लगन की है तो आप कोशिश करें कि कम से कम शनी वार के दिन हनुमान जी के मंदिर जा करके हनुमान जी का दर्शन करें आपको लाब होगा